हम लोग HTML, CSS और JavaScript को यूज़ करके एक website क्रिएट कर रहे थे और ये हमारा एक प्रोजेक्ट था। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में डेमो चेक कराया था कि हम यहाँ पे YouTube की तरह एक website का UI design यहाँ पे करने वाले हैं और ये पूरा का पूरा आपका मोबाइल friendly है, डिवाइस friendly है, हर एक डिवाइस के ऊपर ये प्रॉपरली वर्क करेगा। जो भी इसका कंप्लीट डेमो है आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा कंप्लीट प्लेलिस्ट का। ऑलरेडी दो वीडियो यहाँ पे अपलोड हो चुकी है और आज ये हमारा थर्ड वीडियो है। लास्ट वीडियोस के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो इस सीरीज़ को फॉलो अप करते हुए हमने हमारा नेविगेशन बार जो है, यानी कि नेव बार या फिर नेविगेशन मेन्यू, वो हमारा सक्सेसफुली हमने क्रिएट कर लिया था, राइट। और आज के वीडियो के अंदर हम लोग ये लेफ्ट साइड बार जो है ये क्रिएट करने वाले हैं। बहुत ईजी रहेगा इसको बनाना भी और आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ईजीली इसको भी क्रिएट कर लोगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑल राइट, सो मैं आ गया अपने कोड के अंदर। जो भी हमने लास्ट कोड किया है वो हमारा इतना सा हिस्सा था। लास्ट में आते हैं जहां हमारा नैव बार ख़त्म हुआ है। तो यहाँ पे आकर के ना मैं एक कमेंट लगा लेता हूँ, ठीक है, जिससे मुझे आइडिया हो जाए इन फ्यूचर अगर मैं अपने इस कोड पे वापस आऊँ तो कि ये पोर्शन किस चीज़ के लिए मैंने किया था। तो मैं इसको कर देता हूँ एंड कोड फॉर नेव बार, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग रखें, ये पेज के ऊपर दिखाई नहीं देता, बस आपके कन्वीनियंस के लिए है। तो मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ आकर के पेस्ट कर दिया, ठीक है। और यहाँ कर देता हूँ मैं स्टार्ट कोड या फिर कोड फॉर, और ये आ जाएगा आपका साइड बार, ताकि आइडेंटिफाई हो सके कि ये जो हम कोड यहाँ पे लिख रहे हैं कौन सा कोड किस चीज़ के लिए है। तो यहाँ पे आ गया मैं और इसका क्लोजिंग भी मैं यहाँ पे रख देता हूँ। अब इस बीच में हम क्या करेंगे, अपने साइड बार का जो कोड है उसको क्रिएट करने के लिए जो भी रिक्वायरमेंट्स होगी वो कोड हम यहाँ पे टाइप करेंगे। यहाँ पे आकर के मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली एक डिव क्रिएट कर लेते हैं। इसकी स्टाइलिंग करनी पड़ेगी तो एक क्लास दे देते हैं। मैंने कहा यहाँ पे साइड बार, ठीक है, इसके अंदर आते हैं। अब अगर आप यहाँ पे डिज़ाइन में देखोगे ना, साइड बार में ये कुछ आइकन्स है, लिंक्स है, ये अलग-अलग कंटेंट आपको दिखेंगे, कुछ सब्सक्राइब वाले दिखेंगे, तो ये हमें प्रोवाइड करने हैं। तो इसके लिए छोटी-छोटी चीज़ें हमें यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेंगी। और ये जो है ना, बेसिकली रियल के यूट्यूब पे क्या होता है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप उस पेज के ऊपर पहुँच जाओगे, राइट। तो ये लिंक्स होते हैं आपके, क्विक लिंक कह लो या शॉर्टकट लिंक्स कह लो। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक और डिव क्रिएट कर रहा हूँ उस चीज़ के लिए और क्लास दे दिया मैंने इसका क्विक माइनस लिंक्स, ठीक है। ये मैंने इसको प्रोवाइड कर दिया ताकि इसको बाद में मैं स्टाइल कर सकूँ। इसके अंदर आकर के मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ अपना एंकर टैग, यानी कि ए टैग। इस पर क्लिक होने पे कहीं नहीं जाएगा, मैं फ़िलहाल इसको खाली छोड़ रहा हूँ। और इसके अंदर मैंने कहा एक इमेज रहेगा।
मैं क्या क्रिएट कर रहा हूँ बेसिकली, मैं क्रिएट कर रहा हूँ ये वाला पोर्शन। देख रहे हो माउस जाने पे एक लिंक वाला फील आ रहा है, एंकर टैग है। तो पहले हम इसको क्रिएट कर लेते हैं। अब इमेज का यहाँ पे फाइल पाथ मुझे प्रोवाइड करना पड़ेगा, मेरी इमेज कहाँ पे स्टोर्ड है, तो वो हमारा इमेजेस का folder slash home dot P N G वाली फाइल है जो मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखा है। यहाँ पे आते हैं अपने फोल्डर में, तो आप देखोगे ये रहा होम, और अगर माउस लेकर के जाऊँ या इसकी प्रॉपर्टीज़ चेक करोगे तो ये एक पी एन जी फाइल है। ऐसे ही हर एक की यहाँ पे नेम लिखी हुई है, आप उसको मैच कर सकते हो। तो यहाँ पे आ गया मैं, इसको सेव किया और अपने website के ऊपर आकर के यहाँ पे आकर के इसको मैं रिफ़्रेश करता हूँ। तो आप देख सकते हो ये जो है यहाँ पे आपको विजिबल हो गया। और अब यहाँ पे ना मैं पी टैग का यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर एक टाइटल मैंने प्रोवाइड कर दिया, let's go with home. Save करते हैं इसके बाद और यहाँ पे आकर के रिफ़्रेश करते हैं तो आप देखोगे ये चीज़ आपको देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, website पे आकर के एक बार चेक करते हैं। मुझे ऐसे ही रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है, आप देख सकते हो one two three four five six seven, total seven requirement है और एक ये है एट। तो हम क्या करेंगे, इस लाइन को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। एक तो ऑलरेडी हो चुका है और सात बार यानी कि सेवन टाइम्स इसको हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ऑल राइट, तो टोटल मैंने यहाँ पे एट जो है वो प्रोवाइड कर दिया है। अब इसके बाद क्या करेंगे, सारे इमेजेस को चेंज करना है। होम के बाद क्या है हमारे पास, एक्सप्लोर है। तो मैं फटाफट से यहाँ पे स्पेलिंग्स को चेंज कर देता हूँ, आप लोग उसको फोल्डर से देख लेना। ऑल राइट, सो आप चेक कर सकते हो मैंने यहाँ पे सारे स्पेलिंग्स प्रोवाइड कर दिए हैं। ये बेसिकली आपके इमेजेस के नेम है और बाहर आपको जो मैसेज दिखाना हो वो आप कैपिटल स्मॉल कैसा भी रख सकते हो। यहाँ पे आता हूँ मैं अपनी website के ऊपर और यहाँ आकर के मैंने रिफ्रेश किया तो सारे आइकन्स यहाँ पे लग चुके हैं। होम वाला हमारा रेड है, इसका मतलब है बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ये एक्टिव है और उसको मैंने रखा भी एक्चुअली रेड है, वो लोगो ही हमारा वैसा है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये पोर्शन हमारा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब हमें इसकी स्टाइलिंग करनी है ताकि ये दिखने में थोड़ा सा बेटर लगे। तो इसके लिए हम लोग आते हैं अपने CSS में और यहाँ भी एक कमेंट लगा लेते हैं। लेट्स गो विद, यहाँ पे मैंने कमेंट आउट कर दिया कोड फॉर साइड बार, ठीक है। और यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसके बीच में हम लोग यहाँ पे अपना कोड जो है वो करने वाले हैं। यहाँ पे आकर के देखोगे तो साइड बार इसका क्लास दिया है, इसको कॉपी कर लेते हैं, डॉट के साथ इसको पेस्ट करेंगे और इसकी स्टाइलिंग यहाँ पे हम परफॉर्म करेंगे। इसका एक बैकग्राउंड सेट कर देते हैं, नॉट बैकग्राउंड इमेज, हम बैकग्राउंड सेट करेंगे। कलर रख रहा हूँ मैं करंटली यहाँ पे वाइट। अब ये आपको अंडरस्टैंडेबल नहीं होगा इसलिए मैं यहाँ पे बॉर्डर भी लगा देता हूँ। Let's go with border two pixel solid. Colour भी लिख सकते हो आगे, बट जब आप सॉलिड लगाते हो तो इनिशियली जो होता है ना वो ब्लैक रहता है। तो आप देखोगे ये मेरा साइड बार है। अब ये जो है ये पूरा स्क्रीन कवर कर रहा है, पूरा स्क्रीन तो कवर करना नहीं है, उसे कुछ इतना पोर्शन कवर अप करना है। तो अंदाज़ा लगा सकते हो आप कि इतना आपके लिए बेटर है। तो मैं क्या करता हूँ, करंटली मैं यहाँ पे आकर के इसकी एक विड्थ जो है वो एलोकेट कर देता हूँ। लेट्स गो विद फिफ्टीन परसेंट। आप टेन ट्वेंटी थर्टी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करके देखें, जब आपको लगता है कि बेटर है तो उतना आपको रख देना है। तो आप देख सकते हो ये दिखने में करंटली बेटर लग रहा है। अब एक चीज़ आप नोटिस करो, यहाँ पे ये पूरा है, लेकिन इस केस में क्या हो रहा है ना, ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये कंटेंट के अकॉर्डिंग एक हाइट एडजस्ट कर रहा है। तो या तो आप इसको हंड्रेड परसेंट दे दो। हंड्रेड परसेंट में एक इशू ये भी आता है कि हंड्रेड परसेंट में ना आपको हल्का सा स्क्रॉल करना पड़ेगा, जो कि मैं नहीं चाहूँगा। मैं ये चाहता हूँ यहाँ पे जितना एक बार में स्क्रॉल हो जाता है उतना आकर के रुक जाए। तो वर्टिकली हॉरिजॉन्टली मैं इसको हंड्रेड हंड्रेड फिक्स कर दूंगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हाइट दे दिया मैंने इसको हंड्रेड वी एच। आप परसेंटेज में दें, जो आपके केस में सही से काम करता है वो आप रखें। तो आप देखो ये कुछ इस तरीके से काम कर रहा है, जितना एक बार में स्क्रॉल होता है। अब उसमें ये पोर्शन भी आता है तो उतना भी ये आपको प्रोवाइड करेगा। ये फिक्स हो जाएगा थोड़ी देर में। तो हमने इसको हाइट जो है वो प्रोवाइड कर दिया। अब एक चीज़ नोटिस करो, जब मैं अपने कंटेंट को स्क्रॉल करता हूँ तो ये मूव नहीं होता, ठीक है। तो इसको मुझे रोक के रखना है, इट शुड बी फिक्स्ड। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं और इसकी जो पोजीशन है वो हम यहाँ पे कर देंगे फिक्स्ड। जब आप पोजीशन फिक्स्ड यूज़ करते हो ना तो फिर आपको उसकी पोजीशन स्पेसिफाई करनी पड़ती है, फिक्स हो जाएगा, लेकिन किस कोने से। तो मैं कहता हूँ टॉप से ज़ीरो, आप चाहो तो लेफ्ट से भी ज़ीरो इसको अलाइन कर सकते हो अगर काम ना करे तो। तो मैं करंटली कहता हूँ फिक्स रहेगा टॉप से ज़ीरो पे। अब ज़ीरो का मतलब ये नहीं है कि ये स्क्रीन पे यहाँ जाके चिपक जाएगा, ऑलरेडी यहाँ पे कुछ कंटेंट अवेलेबल है तो उसके जस्ट बाद ये चिपका हुआ रहेगा और फिक्स रहेगा। अब देखो वो पीछे चला गया, वो हम बाद में सही कर सकते हैं, वो इतना कोई इशू नहीं है, लेकिन नीचे का स्क्रॉल जो है अब हमारा सही हो गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने वेबसाइट के लिए एक डोमेन एंड होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के आपको ये सारी ही सर्विसेज मिल जाती है। अगर आपको सिर्फ डोमेन नेम की रिक्वायरमेंट हो तो आप नीचे स्क्रॉल करके यहाँ से अपने लिए एक डोमेन नेम सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको डोमेन एंड होस्टिंग दोनों की रिक्वायरमेंट हो तो यहाँ वेब होस्टिंग वाले पेज से आप अपने लिए एक domain name and hosting plan select कर सकते हो। यहाँ पे आप रीड कर सकते हो, डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, साथ में प्योर एसएसडी का डिस्क स्पेस होता है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपकी वेबसाइट को 20 टाइम्स फास्टर बनाता है और जल्दी लोड करता है। एसएसएल सर्टिफिकेट यानी कि H T T P S secure lock का सिंबल, ये कनेक्शन भी आपको यहाँ पे फ्री मिल जाता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है आपका फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जो कि आपका एडवांस प्लान तक जाता है two forty nine rupees per month तक। पर्सनल प्लान के अंदर आपका नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ का खर्चा है यहाँ पे, और यहाँ पे आप एक डोमेन नेम यानी एक वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड है, जैसे कि अनलिमिटेड एसएसडी की storage, unlimited email address create कर सकते हो, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है, प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री में मिल जाता है। इसकी मार्केट कॉस्ट जो है वो फोर्टी नाइन डॉलर पर मंथ है, approximately thirty six thirty seven hundred rupees per month, जो कि आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। डोमेन रेसर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर देगा।
ये एक ए आई बेस्ड टूल है जो आपकी website को रैंक कराने में हेल्प करता है। सिल्वर प्लान की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप तीन website को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड है, जैसा कि आपको पर्सनल वाले में मिल जाता है। एडवांस की बात करें तो यहाँ पे आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाएगा, साथ में आप अनलिमिटेड website यानी जितने मर्जी डोमेन्स को आप होस्ट कर लो, ऑनलाइन लेकर के आ जाओ, बाकी सारी ही चीज़ें अनलिमिटेड है सिल्वर प्लान की तरह। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको premium SEO tool free of cost देखने को मिलता है। एडवांस प्लान जो है वो फ्रीलांसर्स के लिए, आईटी इंडस्ट्री वालों के लिए और जो वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट का काम करते हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि आप इसमें अनलिमिटेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो। बेसिक प्लान की बात करें तो यहाँ पे आप एक website को होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्पेस है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं आप, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है, एसईओ टूल फ्री नहीं मिलेगा, अलग से चाहो तो खरीद सकते हो। तो डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से और जो भी आपके बजट को सूट करे उस हिसाब से अपने लिए एक प्लान सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, सो अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड से ना ये चिपक चुका है स्क्रीन में, और बहुत सारे यूज़र्स को कुछ कैरेक्टर्स हो सकता है पहला कैरेक्टर यहाँ पे दिखे भी ना, ठीक है, और ऊपर भी चिपक चुका है, तो इसकी अलाइनमेंट हमें सही करनी है और अंदर से स्पेसिंग के लिए हम पैडिंग का यूज़ भी कर सकते हैं। तो पहले मैं इसको लेफ्ट से सही करता हूँ, कोड में आते हैं हम लोग और मैंने इसको प्रोवाइड किया पैडिंग लेफ्ट अपने अकॉर्डिंग प्रोवाइड करना। मैं यहाँ पे टू परसेंटेज ट्राई कर रहा हूँ और सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे गैप मेंटेन हो गया है और वो इस आइकन के साथ मैच कर रहा है। तो आप देखो यहाँ पे वो आ चुका है, ठीक है। वापस आते हैं अपने कोड पे, टॉप से भी लगा लेते हैं। तो मैंने कहा पैडिंग टॉप परसेंटेज में ट्राई कर सकते हो, लेट्स गो विद 80 पिक्सल्स मैंने इसको प्रोवाइड किया, सेव करके रिफ्रेश किया तो आप देखो ये हमारा मैच कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारा स्पेस जो है वो प्रॉपरली लेकर के आ रहा है। अब इसकी अलाइनमेंट भी सही कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आता हूँ अपने कोड में और क्विक लिंक्स नाम से हमने एक बना रखा है डिव, इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और पहले अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये डिव है कहाँ पे आखिर। तो मैं यहाँ पे आया, डॉट लगा करके पेस्ट किया और कुछ नहीं, इसका बॉर्डर यहाँ पे मैं आपको शो करा देता हूँ। तो मैंने कहा टू पिक्सल सॉलिड और शो कराने के लिए मैंने इसको कलर प्रोवाइड कर दिया रेड। तो बेसिकली एक बड़ा डिव है मेरा ब्लैक वाला, उस ब्लैक के अंदर जो मेरा ये क्विक लिंक्स है वो ये वाला डिव है, ठीक है। तो ये मैंने आपको शो करा दिया यहाँ पे। अभी जो मेरा डिव है ना, यहाँ पे आप देखो उसके अंदर मेरा एंकर टैग है और उसके बाद मेरे इमेजेस है, ठीक है। ये डिव, डिव के अंदर एंकर टैग और ये हमारे इमेजेस। तो इसकी स्टाइलिंग करनी है मुझे। तो यहाँ पे मैं आ गया और मैंने क्या कहा, क्विक लिंक्स, क्विक लिंक्स के अंदर मिलेगा एक एंकर टैग, उस एंकर टैग के अंदर मिलेगा एक आईएमजी टैग। इसकी हमें स्टाइलिंग करनी है और अभी इस रेड का कोई सेंस नहीं बनता, ये बस आपको दिखाने के लिए था। या फिर एक काम करते हैं, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसको फ़िलहाल हम ऊपर छोड़ते हैं और यहाँ आकर के मैंने इसको पेस्ट कर दिया।
ठीक है, और इसको हम पहले जैसा रखते हैं ताकि आप दोनों को अंडरस्टैंड कर लो। बाद में मैं ऊपर वाले कोड को यहाँ से डिलीट कर दूंगा। एक विड्थ एलोकेट करते हैं अपने इमेजेस को। Let's go with 20 pixels. आप देख लेना, अगर ग्राफिक कार्ड लगाओ तो थोड़ा सा बड़ा रखना इसको, 30-40 रख लेना। मैं यहाँ पर ट्राई करता हूँ तो ये करंटली परफेक्ट दिख रहा है मुझे। थोड़ा सा आपको अलाइनमेंट ख़राब दिखेगा क्योंकि अभी बॉर्डर्स हैं, बॉर्डर्स को हम लोग यहाँ पे बाद में रिमूव कर देंगे। ठीक है, तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब हम देखते हैं यहाँ पे मेरे पास कुछ कंटेंट है, इसके अंदर मेरा ए टैग है और एक पैराग्राफ टैग भी है, वो आप देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको एज इट इज़ आप कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद नीचे आकर के मैंने पेस्ट कर दिया और इस बार सिर्फ मैं एंकर टैग यानी कि ए टैग के लिए यहाँ पे स्टाइल कर रहा हूँ। इसको भी फ्लेक्सिबल बनाना है, इसको भी मोबाइल के ऊपर responsive दिखाना है, राइट। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ डिस्प्ले फ्लेक्स अलाइन आइटम्स कर देते हैं इसका हम लोग सेंटर। अब ये आप नोटिस करोगे ना, ये आपस में चिपक चुके हैं, तो इसको नीचे से भी अलाइनमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मार्जिन लगा देता हूँ। तो मैंने कहा मार्जिन बॉटम, जैसा आपको सूटेबल लगता है वो रखे। मैं यहाँ पे 20 पिक्सल्स को ट्राई कर रहा हूँ, सेव एंड रिफ्रेश करता हूँ, थोड़ा गैप मेंटेन कर रहा है और इसी के साथ साथ वो करेक्ट भी हो गया। बट ये राइट से गैप मेंटेन कर रहा है और ये चिपक सा गया है, कंजेस्टेड है, तो इसको भी अलाइन करना पड़ेगा। ये जो मेरे इमेजेस है ना, तो इसको या तो मार्जिन राइट दे दो इसको, या फिर padding, I think margin right better है। तो मैंने कहा मार्जिन राइट से एलोकेट करते हैं, लेट्स गो विद 20 पिक्सल। आप अपने अकॉर्डिंग ट्राई करें। सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो कुछ इस तरीके से ये काम कर रहा है, वो आप देख सकते हो। अब इसकी विड्थ भी बतानी पड़ेगी एंकर टैग की कि कितना होगा। मैंने कहा जो भी मेरा बॉक्स है उसको फिट कर ले आपस में, तो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया विड्थ। फिट कंटेंट नाम से हमारे पास एक आती है प्रॉपर्टी, ये यूज़ करते हैं। कलर को इग्नोर करें, अगर ये कलर आपको ऐसा दिखता है कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आकर के मैं इसको सेव एंड रिफ्रेश करता हूँ। अब इसको मोबाइल के ऊपर रैपेबल बनाना है। रैप का मतलब क्या होता है, जैसे आप पेपर को ना हाथ में रख के रैप करो, मोड़ो उसको, तो वो एडजस्ट हो जाता है। जैसे मैं इस website को अब मोड़ रहा हूँ, रैप कर रहा हूँ, तो हो गया ना। तो क्या ये आइकन्स भी होंगे? मैंने कहा बिल्कुल होंगे। तो यहाँ पे मैंने कहा इसको फ्लेक्स रैप, जो कि आपका रहने वाला है यहाँ पे रैप। ऑल राइट, सो ये हमारा देखने में बहुत बेटर लग रहा है और आप अंडरस्टैंड कर चुके हो इसके कॉन्सेप्ट को। तो मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, ये बॉर्डर वाला मुझे दिखाना ही नहीं है, ये आपको समझाने के लिए था। और इसको ही मैंने यहाँ पे ज़ीरो कर दिया ताकि डिज़ाइन हमारा थोड़ा सा बेटर हो जाए। तो आप देख सकते हो ये मैच कर रहा है। कुछ चेंजेस करने हैं, वो हम ज़रूर परफॉर्म करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने अब तक इतना पोर्शन कंप्लीट यहाँ पे कर लिया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.